मुख्यमंत्री नितीश कुमार को जब मीडिया के माध्यम से पता चला कि बिहार के गाउं में बेटी और पर्यावरण के संडक्षन का बेहतर प्रयास हो रहा है तो इस गाउं को बिहार का बेहतरीन मौडल बनाने की ठानी 6 जून 2010 को भागलपुर के धरहरा गाउं पहुँचे उस वक्त लवी कुमारी के नाम से पेड लगाया अब लवी भी बड़ी हो गई है और उसके नाम पर लगाया गया पेड भी फल देने लगा है लेकिन वही लवी जिन्हें नितीश कुमार ने गोद में उठाया और दुलार किया था अब वे कह रही हैं कि नितीश अंकल को लगातार मेरे गाउं में आते रहना चाहिए था आना छोड़ दिये हैं तो गाउं का विकास रुक सा गया है लेकिन कहती जरूर है कि मुख्यमंत्री जी के उनके गाउं धरहरा में आने से कई तरक्की भी हुई है सडक, बिजली, पानी, स्कूल और कॉलेज भी गाउं में है लेकिन अब कुछ उतासी चाने लगी है गाउं का विकास रुक सा गया है धरहरा गाउं के ग्रामिन बताते हैं कि नितीश बाबु ने जो वादा किया था उसे भूल गए हैं चार साल तक आए उसके बाद नहीं आ रहे हैं गाउं की परंपरा है कि बेटी के जन्ब पर दसफलदार पेड लगाये जाएं जो बेटी के पढ़ाई लालन पालन और शादी तक का खर्च वहन करता है साथ ही गाउं की हर्याली से पर्यावरन भी दुरुस्त है बिहार का मॉडल भी बना हुआ है हमारा धरहरा गाउं लेकिन अब वो पसंद वाली बात नहीं दिख रही है अब गाउं में विकास की गती काफी धीमी पर गई है